नमस्कार दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा हाई पोगलीशेमिया क्या बीमारी है या कैसी होती है दोस्तों यह भी एक बहुत खतरनाग बीमारी है सबसे पहले जानते हैं हाई पोगलीशेमिया क्या है हाई पोगलीशेमिया का आर्थ होता है जब आपके रक्त होता क्यूं है पर्याप्त खाना ना खाना अधिक सारेरी क्रिया कलापों का करना या फिर बयायाम करना सराप का अधिक मात्रा में डायबिटेज दवाईया या फिर इंसुलिन लेना अब आपको बताते हैं आप हाई जो हाई फोगलेशेमिया होने का अंदेशा कब होता है मतल चक्राना, नमबर 6, तुचा का रंग पीला पर जाना, नमबर 7, कमजोरी, नमबर 8, चिंता होना, नमबर 9, दोरा जैसा लगना या कभी कभी दोरा पर जाना, नमबर 10, धुंदली दृष्टी, नमबर 11, सिर में दर्द, और नमबर 12, ध्यान में कमी, आप कोई भी ध्यान करते हैं, तो उसमें आपका दिमाग काम नहीं कर रहा हो, आप जल्दी जल्दी चीजों को भूल जाते हो, यदि आपको हाई फोगली शेमिया हो, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले सभी क्रिया कलाप रोग दें, अपना रक्ट सुगर जाचे, ऐसे खाद या पे पदास लें, जो जल्दी आपका रक्ट सुगर बढ़ा दें, जैसे आधा कप, फलों का जूस, मीठा दूद, सौक्ट ड्रिंक या फिर दो छोटे चमच चीनी ले सकते हैं, सहद या किसमिस ये भी ले सकते हैं, यदि लक्षन समाप नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें हाई फोग्लिश्यमिया रोकने के तरीके, खानी में देरी ना करें, ना ही छोडें, हाई फोग्लिश्यमिया के लक्षन पहँचानने के लिए आपको अपना उपचार जल्दी कराते रहना चाहिए, अगर आपको लगता है कि आपको हाई फोग्लिश्यमिया हो गया है, तो जल्दी से डॉक्टर को संपर्क करें दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपको यह वीमारी है तो साथ में कुछ ऐसे पदात रखें जिससे सुगर आपकी कंट्रोल रहे मतलब सुगर ज्यादा डाउन ना हो और अपने डॉक्टर को सूचना देते रहें अगर आपका दो सब वीडियो आपको इसी चैनल पर मिलेंगी तो इसके लिए एक काम आपको करना है चैनल सबस्क्राइब करना है दोस्तों आप मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए